देश में फिर एक बार चुनाब होने जा रहे हैं, एक बार फिर पूरा भाच्पा तंत्र आपको जूठे वादों में पसाने में जुठ गया है नए भारत और विकास की कहानी सुना कर आपको गुमराह किया जा रहा है, बे तहाशा पोस्टर्स के पीछे अपना पाप छुपाया जा रहा है बकवास प्रचार दिखा कर असल मुद्दों से आपको भठकाया जा रहा है ये देश में लोकतंत्र मिटा कर ताना शाही स्थापित करना चाहते हैं, आपको जनता से घुलाम बनाना चाहते हैं आज मैं आपको बताती है कि मोधी जी ने कब कब और कैसे कैसे देश के लोकतंत्र और सम्विधान को मिटाने की कोशिश की याद रखिये कैसे लाखों किसान साल भर सडकों पर अपने हक के लिए लड़ते रहे ताना शाहने किसानों पर कभी लाठिया चलवाई तो कभी गोलियों से भून डाला तो कभी गाड़ी तले रौंद दिया साथ सौ से जादा किसानों की शहादत हो गई युवाओं से सरकारी नौकरी का वादा कर सरकार में आये फिर पकोडी तलने को रोजगार बताने लगे पेपर लीक और अगनीवीर जैसे योजना थोप कर आपके बच्चों के भविश्य को बरबाद कर दिया हिंदू मुस्लिम मंदर मस्जुद कर उन्हें नफरत से भर दिया याद रखिएगा जब मनीपुर में महिलाओं को निरवस्तर करके घुमाया गया तब मोदी जी खामोश रहे मेडल जीत कर आई महिला पहलवानों के साथ लपक कर पोटो खिचवाने वाले मोदी जी जब उन्हीं बेटियों को दिल्ली की सर्कों पर खसीटा गया तो नजर नहीं आये कट हुआ उत्राखंड से लेकर हात रस तक आपके मोदी जी दोशियों के साथ खड़े नजर आये यहां तक की जब उनके अपने संसदिय शेत्र में भाजपा के गुंडों ने एक छात्रा के साथ दुशकर्म किया तब भी वो खामोश रहे इसी मोदी काल में भारत के इतिहास में पहली बार सुप्रीम कोट के जज प्रेस कॉनफरेंस करने पर मजबूर हो गए इन दस सालों ने जिसने भी मोदी सरकार से अपने हक की मांगी सवाल किया या विरोध किया उसे पुलिस से पिटवाया और जेल में बंद कर दिया देश की सारी संपत्ती सारा खजाना अपने अमीर दोस्तों में बाढ़ दिया और जब संसद में राहूल गांधी ने इस पर सवाल किया तो उन्हें संसद से बाहर कर दिया उनका घर छीन लिया मोदी जी ने देश की सभी जाच एजनसियों को अपने राजुनेतिक फाइदे के लिए इस्तमाल किया विपक्षी नेताओं के घर छापे पड़वाय और उन्हें जबरन जेल भिचवाया याद रखिएगा आज भी जारखंड के मुख्यमंतरी है मनसुरेइन और दिल्ली क मुख्यमंतरी अर्विंद के ज्रिवाल जेल में है यही नहीं चुनाव से एन पहले इंकम टैक्स का इस्तमाल कर कॉंग्रेस के सभी खाते फ्रीज करवाये लेकिन खुद दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम कर इलेक्टुरल बॉंड के नाम पर देश को चूना लगाते रहे और देश की मेडिया को इतना पंगु बना दिया कि वो सरकार के सामने ना खड़ी हो सके ना सवाल करने की हिम्मत कर सके आज देश में ताना शाही अपने चरम पर है और अगर फिर एक बार भाच्पा की सरकार देश में आई और मोदी जी प्रधान मंत्री बने तो इनका अगला शिकार आप आपका परिवार और आपके बच्चे भी हो सकते हैं आपके पास लोक्तंत्र बचाने का याखरी मौका है आपके पास समविधान बचाने का याखरी मौका है अपनी आजादी बचाई रखने का याखरी मौका है प्रुट मैं चुर्णारी और आपी और प्रुटारी और चंग तो सुपाल करें।